नमस्कार दोस्तों, आपको याद होगा करीब करीब दो साल होने जा रहे हैं जब रिलायंस और Future Group, Future Group आपने सुना होगा जिसका बिग बाजार का स्टोर है, इस तरह के बहुत सारे स्टोर्स देखने को मिलते हैं। तो रिलायंस ने यहां पर जो Future Group का रिटेल बिजनेस, होलसेल बिजनेस, उसको यहां पर खरीदने का डील बनाया था। करीब 25,000 करोड़ का ये डील था। और आपको यह भी याद होगा मैंने कई सारे वीडियोस बनाए थे जिसमें अमेजॉन जो है वो अपोज कर रहा था इस डील को। अमेजॉन नहीं चाहता था कि रिलायंस और Future Group के बीच में ये जो पूरा डील है वो हो। और फाइनली आप देख सकते हो बताया जा रहा है कि रिलायंस को एक बहुत बड़ा झटका मिला है, क्योंकि रिलायंस ने ये जो डील है उसको कैंसिल करना पड़ गया। 25,000 करोड़ का ये डील कैंसिल करना पड़ गया। क्यों करना पड़ा, क्रेडिटर्स कौन होते हैं, सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स कौन होते हैं, वो सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखना है, अगर आप किसी भी exam की preparation कर रहे हैं, UPSC, judiciary, banking, state PCS, कोई भी हो, आपको हमारे ऐप पे जाना है या फिर वेबसाइट पर जाना है, सभी कोर्सेज आपको मिल जाएंगे। और वहां पर अगर आप चाहते हो मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिले 40% का, तो आप यूज करिए कोड अंकित फोर्टी, इससे आपको डायरेक्टली डिस्काउंट मिलेगा। साथ ही साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है। जैसा मैंने आपको बताया करीब दो साल होने जा रहे हैं, मतलब लगभग 21 महीने होने जा रहे हैं, जब जो किशोर बियानी की Future Group की कई सारे बिजनेसेस थे, जैसे retail business, wholesale business, logistic हो गया, वेयर हाउसिंग, इस तरह का कई सारा जो बिजनेस था, उन्होंने डिसाइड किया कि वो रिलायंस इंडस्ट्रीज को बेच देंगे। और ऑब्वियस सी बात है, रिलायंस के पास काफी पैसा है, वो ऑलरेडी इस बिजनेस के अंदर इन्वॉल्व है, तो फर्दर अपने आप को ये बड़ा करना चाहता था। बिग बाजार एक अपने आप में बहुत बड़ा नाम है, आपने सुना होगा, तो उसको अगर रिलायंस परचेस कर लेता तो उसका एसेट और भी ज्यादा बड़ा हो जाता। क्योंकि प्रॉब्लम क्या हो रही थी कि ये जो Future Group है ना वो सही से चल नहीं पा रहा था, बहुत ज्यादा इसके ऊपर कर्ज हो गया था। तो फाइनली किशोर बियानी ने इसको डिसाइड किया कि हम रिलायंस को बेच देंगे। लेकिन पच्चीस हजार करोड़ का लगभग ये डील हुआ था। एग्जैक्टली आप देख सकते हो 24,713 करोड़। यहां पर हुआ क्या है कि Future Group के जो क्रेडिटर्स हैं, स्पेशली सिक्योर्ड क्रेडिटर्स, उन्होंने इस डील के लिए मना कर दिया है। कहने का मतलब आप थोड़ा सा समझिए, जैसे कि मान लो आपकी कंपनी है एबीसी, ठीक है, तो आपकी कंपनी है तो क्या सारा पैसा आपने लगाया इस कंपनी में? यूजुअली ऐसा नहीं होता है। जो बड़ी बिजनेसेस होते हैं वो क्या करते हैं, बैंकों से उधार लेते हैं, ठीक है। अब जो उधार लेते हैं वो कौन होंगे, उनको क्रेडिटर्स कहा जाता है। क्योंकि क्या है, आप क्या है, आप डेटर्स हैं, आपने कर्ज लिया है, जिन्होंने कर्ज दिया है, जैसे बैंक हो गए, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हो गए, उन्होंने आपको कर्ज दिया है, तो ये क्रेडिटर्स कहलाते हैं। देखो अब क्रेडिटर्स में भी क्या होता है ना, दो तरीके के क्रेडिटर्स होते हैं, एक होता है सिक्योर्ड क्रेडिटर्स और दूसरा होता है अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स। देखो क्रेडिटर्स तो आपको समझ में आ गया कि वो लोग पैसा देते हैं आपको, ठीक है, लेकिन सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड का मतलब ये होता है कि मान लो आपकी ये जो कंपनी है, आपकी या मेरी कंपनी जो भी है, कंपनी एबीसी, अगर ये कंपनी डूबने लगती है, मतलब अगर ये कंपनी फेल हो जाती है, डूबने लगती है, तो अल्टीमेटली क्या होता है कि इस कंपनी को कंपनी को एग्जिट करना होता है, तो इसके एसेट वगैरह बेचे जाते हैं, तो जो भी उसके क्रेडिटर्स हैं जिनसे भी कर्ज लिया गया है उनको पैसा देना चाहिए। लेकिन ये पैसा पहले किसको जाएगा, तो पहले जो पैसा जाता है ना वो सिक्योर्ड क्रेडिटर्स को जाता है। आ रहा है समझ में?
मान लो ये कंपनी है, उनको जरूरत पड़ गई अचानक से दस हजार करोड़ की, ठीक है, तो अब हो सकता है कि दस हजार करोड़ में जो है अब यहां पर उन्होंने कह दिया कि हम एसबीआई से दस हजार करोड़ लेना चाहते हैं, लेकिन एसबीआई ये कह रही है कि हम सिक्योर्ड क्रेडिटर्स होंगे। सिक्योर्ड का मतलब यह है कि जब ये कंपनी का डिसोल्यूशन होगा, कंपनी खत्म होगी, तो जब इसके एसेट्स वगैरह बेचे जाएंगे, सबसे पहले हकदार जो हैं वो सिक्योर्ड क्रेडिटर्स होंगे और उसके बाद अगर पैसा बचा तो अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स होंगे। मैं आपको एक, एक और एग्जांपल से बताता हूं। सपोज मान लो ये कंपनी ने हजार रुपए लिया था, मान के चलो हजार रुपए कर्ज लिया था। अब हजार रुपए में अगर आप देखो तो यहां पर पांच सौ रुपए सिक्योर्ड क्रेडिटर्स का है और पांच सौ रुपए अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स का है। आ रहा है समझ में? अब मान लो ये कंपनी यहां पर खत्म हो गई, ठीक है, अब कंपनी का जो एसेट है उसकी वैल्यू सात सौ रुपए निकल कर आई, लेकिन उधार कितना देना है, हजार रुपए देना है। तो सात सौ में जो पहला पांच सौ रुपए है वो सिक्योर्ड क्रेडिटर्स को मिलेगा और बाकी का जो दो सौ फिर बचा वो फिर अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स आपस में यहां पर बांट लेंगे। सिंपल सा यही डिफरेंस है। और इसके अलावा एक और चीज होता है कई बार सिक्योर्ड क्रेडिटर्स में कि वो, वो एक पर्टिकुलर एसेट से अटैच हो जाते हैं। मतलब इस कंपनी का एक, एक जमीन पड़ा हुआ है तो उस जमीन के हकदार अकेले ये सिक्योर्ड क्रेडिटर्स होंगे अगर ये कंपनी फेल हो जाती है। तो यही होता है सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड। तो हुआ क्या है कि ये जो Future Group के सिक्योर्ड क्रेडिटर्स थे उन्होंने मना कर दिया, उन्होंने कहा कि हम ये डील नहीं चाहते हैं और फाइनली इसी की वजह से रिलायंस को ये डील जो है कैंसिल करनी पड़ गई। अब क्वेश्चन आएगा कि कितने सिक्योर्ड क्रेडिटर्स ने यहां पर जो है डील है उसको उसके लिए मना कर दिया। मैं आपको एक एक आंकड़ा बताता हूं यहां पर। जैसे क्या होता है ना कि ऐसा नहीं है सिक्योर्ड क्रेडिटर्स का मतलब तो है नहीं कि मान लो ये Future Group तो बहुत बड़ी कंपनी है तो जरूरी थोड़ी है कि इन्होंने सिर्फ एक ही बैंक से यहां पर लोन लिया होगा, बहुत सारे बैंक होंगे, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस होंगे, बहुत सारे लोग होंगे जिनसे इन्होंने पैसा लिया होगा। तो अब आप देखो यहां पर क्या बोला गया है, करीब ग्यारह ऐसे लेंडर्स हैं जिनका 69.29 हिस्सा सिक्योर्ड क्रेडिटर्स का आपको देखने को मिलता है। जैसे मैं अगर खाली सिक्योर्ड क्रेडिटर्स की बात करूं तो सिक्योर्ड क्रेडिटर्स में से जो 69% वाले वोट हैं उन्होंने कह दिया कि हम ये डील नहीं चाहते हैं, और बाकी का जो 39% वोट हैं जो सिक्योर्ड क्रेडिटर्स के, उन्होंने कहा कि हम ये डील चाहते हैं। तो ज्यादातर सिक्योर्ड क्रेडिटर्स ने कहा, क्या कहा, हम डील नहीं चाहते हैं। लेकिन इसके अलावा अगर आप देखो कि जो अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स हैं जितने भी, उसमें से 78% वोट्स ने यह कहा कि हम ये डील को चाहते हैं और बाकी के लोगों ने कहा कि हम ये डील को नहीं चाहते हैं। लेकिन जरूरी क्या होता है ना, इस तरह की जब डील होती है तो उसमें सिक्योर्ड क्रेडिटर्स की भागीदारी ज्यादा होती है, वो ज्यादातर जो चीजें बोलती हैं वही फाइनली मानना होता है। तो क्योंकि सिक्योर्ड क्रेडिटर्स जैसे बैंक हो गए, बहुत सारे बैंकों ने पैसा दिया था Future Group को, वो यहां पर राजी नहीं हो रहे हैं, वो, वो इससे सहमत नहीं हो रहे हैं और इसी की वजह से आप कह सकते हो कि ये जो डील है वो रिलायंस को फाइनली कैंसिल करना पड़ा, क्योंकि जब तक वो लोग रेडी नहीं होंगे इस चीज के लिए तब तक ये डील नहीं हो पाएगी। अब क्वेश्चन आपके मन में ये भी आएगा कि ऐसा क्या हुआ है जो बैंकों ने इस डील को नहीं होने दिया। देखो यहां पर सबसे पहले प्रॉब्लम क्या है ना कि मान लो Future Group को अगर रिलायंस खरीद रही है, ठीक है, तो जो सिक्योर्ड क्रेडिटर्स हैं उनको भरोसा होना चाहिए ना कि जो पैसा कर्ज उन्होंने दिया है Future Group को, क्या अब वो कर्ज रिलायंस दे पाएगी कि नहीं दे पाएगी? अल्टीमेटली जो क्रेडिटर्स हैं उनको तो अपना पैसा चाहिए। तो यहां पर कहीं ना कहीं बैंकों को यह दिख रहा था, जिन्होंने जो सिक्योर्ड क्रेडिटर्स थे उनको यह दिख रहा था कि अगर ये कंपनी रिलायंस Future Group को ले लेती है तो हो सकता है कि रिलायंस उनको ये पैसा रिटर्न नहीं करेगी। ऑल्दो Future Group का यह कहना था कि 12,000 करोड़ का जो कर्ज है वो रिलायंस यहां पर अकेले ले लेगी और वो सिक्योर्ड क्रेडिटर्स को दे देगी, लेकिन सिक्योर्ड क्रेडिटर्स इसको लेकर खुश नहीं थे, इसको लेकर मान नहीं रहे थे और इसीलिए आप कह सकते हो कि यहां पर यह जो डील है वो नहीं हो पाया। इनफैक्ट यहां पर जो सबसे बड़ा एक मुद्दा था ना, क्योंकि एक डायरेक्टली कॉन्फ्लिक्ट दिख रहा था Mukesh Ambani और जेफ बेजोस के बीच में, क्योंकि यहां पर एक्चुअली क्या था, 2019 में एक और डील हुआ था, वो हुआ था अमेजॉन और Future Group के बीच में। यहां पर Future Group का कुछ हिस्सा अमेजॉन ने ले लिया था और उसमें यहां पर अमेजॉन का यह कहना था कि आगे चलकर भविष्य में अगर Future Group अपनी कंपनी किसी और को बेचती है तो वो अमेजॉन के परमिशन के बिना नहीं बेच सकती, ऐसा अमेजॉन का कहना था। और जब Future Group ने अपना, अपना जो पूरा कंपनी है वो, वो रिलायंस को बेचना स्टार्ट किया तो अमेजॉन ने यहां पर क्वेश्चन रेज कर दिए और यह कहा कि Future Group रिलायंस को नहीं बिक सकती, क्योंकि ऑब्वियसली बात है अमेजॉन को डायरेक्टली खतरा लग रहा था कि अगर रिलायंस यहां पर Future Group को ले लेगी तो अल्टीमेटली दोनों के बीच में काफी ज्यादा क्लैश होगा मार्केट के अंदर, क्योंकि वो एक ही सेगमेंट में है, रिटेल बिजनेस में है, अलग-अलग चीजों को बेचा जाता है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो अमेजॉन जो है वो सिंगापुर में जो आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल है वहां पर चली गई थी और आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल का फैसला आया था कि हाँ ये डील नहीं होना चाहिए, और इसीलिए अमेजॉन यहां पर यह कह रहा था कि ये जो डील हो रही है वो पूरी तरह से गलत है। लेकिन क्या हुआ कि यहां पर Future Group भारत के अंदर जो कोर्ट है, हाई कोर्ट है, फिर एनसीएलटी हो गया, नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल, वहां पर चली गई और वहां पर इसको जीत मिल गई। तो Future Group ने यह कहा कि एनसीएलटी से हमें परमिशन मिल गई है, इसलिए ये जो डील है वो होगा। तो दोनों के बीच में I hope कि समझ में आ गया होगा आपको कि कितना ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट जो है वो देखने को मिल रहा था। फाइनली क्वेश्चन ये है कि क्या ये बहुत बड़ा सेटबैक है Future Group के लिए? बिल्कुल सेटबैक है। यहां पर अब देखोगे ना Future Group का फ्यूचर कई सारे शेयर्स हैं इनके, फ्यूचर रिटेल, फ्यूचर एंटरप्राइज। तो यहां पर फ्यूचर रिटेल का जो शेयर्स का दाम है वो 50-60 रुपए के आसपास चल रहा था कुछ समय पहले, लेकिन जैसे जैसे दिखा कि ये, ये डील नहीं हो पा रही है तो ऑलरेडी इसका प्राइस बहुत कम हो गया। इसका शेयर का प्राइस 29.4 पे क्लोज हुआ है कल, परसों जो है फ्राइडे को। अब मंडे को जब मार्केट खुलेगा ना तो मान के चलिए बहुत तेजी से फिर से गिरने वाला है एंड डेफिनेटली इसका इंपैक्ट रिलायंस के शेयर्स पे भी आपको देखने को मिलेगा। और अब आगे क्या होगा Future Group का मुझे भी नहीं पता, आप देखना होगा। अल्टीमेटली क्या है ना कि ये सारा मामला अब आईबीसी में जाएगा, इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी, ठीक है। वहां पर अब देखना होगा कि जो बैंक्स जो, जो रेडी नहीं हो रहे थे रिलायंस के डील के लिए, क्या उनको वापस पैसा मिल पाता है नहीं मिल पाता है। लेकिन फ्यूचर रिटेल अगर आप देखोगे ना तो लगातार वो कर्ज जो देना था वो नहीं दे पा रहा था। अभी 31 मार्च को इनको 5000 करोड़ से ज्यादा देना था, ये लोग दे नहीं पाए। देखते हैं आगे क्या होगा, बट I hope कि ये जो पूरा मामला था वो आपको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हैं कि इन चार में से ये जो चार एक्ट लिखे हुए हैं इनमें से किस एक्ट के तहत आपने सुना होगा एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी एआरसी, किस एक्ट के तहत एआरसी को जो है बनाया गया था, ये आपको बताना है भारत के अंदर। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाओगे। जैसे मैंने बताया यूपीएससी या फिर किसी exam की तैयारी कर रहे हैं, यूज this code Ankit forty, इससे आपको डायरेक्टली डिस्काउंट मिलेगा। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.